जैश्री रामकृष्ण हरी साई रामजी सभी साई बक्तों को कैसे हैं आप आज का साई संदेश मेरे प्यारे बच्चे तुम मुझसे आशिरवाद मागो मेरी कुरुपा मागो इसकी तो जरूरत नहीं है मेरे आशिरवाद तुम्हारे उपर हमेशा बने रहती है इसलिए तो तुम्ही अपना बच्चा मानता हूँ मैं अगर तुम जीवन के अनुभव को मुश्किल को होगे तो वैं मुश्किल हमेशा कायम रहीगी दिन भर अपने बीतर अगर यही शब्द गूचते रहती है न कि जीवन मुश्किल है जीवन में कठिनाईन्या है तो मेरी बच्चे तुम वैसा ही अपने कुद के जीवन को बना लेते हूँ तुम्हारा जीवन वैसा ही रूप ले लेता है अपने भीतर की इस शब्दावली को बदलो, जीवन बहतर अपने आप हो जाएगा अगर हर परस्थिती को सीखने का अफसर, मानो, पूरा तयार हो जाओ, तो ग्यान का प्रकाश तुम्हें अजाद कर देता है तुम्हें परस्थिती के हाथों बेबस करना, जान सीखना है और आगे बढ़ना है, चे फैसला तुम्हें आज करना होगा तुम मेरे बच्चे हो, तुम मेरे प्रेम सबरूप हो, किसी पीडा का भार लेकर मत जीओ, हिम्मत और भरोसे के साथ जीना सीखो हर काम को पूरी इमानदारी के साथ करो, उच इरादों के साथ करना ही सच्चा ध्यान कहलाता है और मुझे पता है कि तुम जे कर सकते हो, इसलिए तो मैं तुम्हें जे संदेश देने आया हूँ कि अपने हिम्मत को हमेशा बनाए रखना, कभी तूटने मत देना, हिम्मत करोगे तब ही तो आगे बढ़ोगे, मैं जानता हूँ कि तुम जे कर सकते हो और तुम्हें ही जे फैसला करना है कि तुमने अपने जीवन को कैसा बनाना है अगर तुम अपने अंदर शब्दावली को बदलोगे, कहोगे कि मेरा मालिक मेरे साथ है मेरे मालिक ने मुझे बहुत कुछ दिया है और मुझे विश्वास है कि मेरा मालिक मुझे और भी बहुत कुछ देने वाले है तो बस देखना तुम्हारा घर तुम्हारा जीवन कैसे खुशियों से भरता है और तुम्हें रोज नई नई खुशियां मिलेंगी मेरे बच्चे ये मेरा तुमसे बादा है लेकिद बेशर्ते तुम कभी खुद को दोगे कभी भी खुद को बिखरने नहीं दोगे अगर तुम्हें ऐसा महसूस होता है कि तुम अब बिखर रहे हो तो मेरे पास आजाया करो मेरे मंदिर आजाया करो मंदिर में बैठ कर तुम्हें बहुत शांती मिलेगी ये तो तुमने भी महसूस किया है ना कि जब तुम मेरे मंदिर आते हो तो तुम्हें कितनी शांती मिलती है बस उसी शांती को पाने के लिए मेरे मंदिर आजाया करो मेरे मंदर में आकर अगरवत्ती चला दिया करो उस अगरवत्ती से जो खुश्बू आएगी वो ही तुम्हारे जीवन में खुश्बू आने लग जाएगी खुशियों की खुश्बू बहुत सारी खुशियां तुम्हें मिलेंगी बस तुम मेरा ध्यान करती रहना मेरे बताई हुई रास्ते पर चलती रहना तुम्हारी रास्ते में अगर तुम मुझ में विश्वास रखती होना तुम्हारी रास्ते में कठनाईया बेशक आएंगी लेकिन तुम उन कठनाईयों को पार भी कर लोगे तुम्हारे जीवन में लोग कहते हैं अगर मैं पूजा पाठ कर रहा हूँ फिर भी मेरी लाइफ में तकलीफे क्यों आती है, प्रॉब्लम्स क्यों आती है मेरे बच्चे प्रॉब्लम्स तो आनी ही है तुम्हें उन तकलीफों को पार करना होता है तुम पार कैसे करती हो वो तुम पर निर्भर करता है तुम्हें क्या लगता है कि मैंने अपने जीवन में कठिनायना नहीं उठाई क्या मेरे जीवन में जब मैं शरीरक रूप में जहां पर उपस्ते था तो मैंने तकलीफे नहीं उठाई बहुत तकलीफे हैं अगर तुम साइंस अच्रितर ध्यान से पढ़ती होना तो तुम्हें मेरी तकलीफों को जाना ही होगा लेकिन मैंने अपने उस मालिक पर कभी भी विश्वास नहीं खोया मैंने उस पर विश्वास रखा इसलिए आज तुम मुझे मानते हो बस अगर तुम्हें भी ऐसा ही जीवन व्यतीत करना है तो अपने मालिक पर हमेशा विश्वास रखना अगर मुझे मानते हो सच्चे दिल से मुझे चाहते हो तो कभी भी कठनाइन्यों से तखलीफों से घवराना नहीं तुम्हारी लाइफ में तुम्हारे जीवन में कठनाइन्या आएंगी लेकिन तुम्हें कठनाइन्यों को महसूस नहीं कर पाओगी तुम उसे असाने से पार कर लोगी मैं तुम्हारा हाथ पकड़ कर उसे पार कराऊंगा मैंने तो वैसे भी तुम्हारा हाथ थामा ही हुआ है इसलिए तो तुम्हें तुम्हारा जीवन अभी सरल लग रहा है तुम्हें क्या लगता है कि जे तुम्हारे जो काम हो रही है चुटकी बर चुटकी बजाते ही वो काम क्यूं हो रहे है, बताओ और सोचो, वो काम कुद साक्षात मैं ही तो करवाता हूं, उस काम को खड़े होकर करवा रहा हूं, क्या तुम्हें वो महसूस नहीं होता, बताओ मुझे, अब ध्यान से जो तुम्हारे अभी काम हुए है न, पिछले एक हफते से काम लगातार हो रहे हैं, उसे ध्यान से देखो, और सोचो कि इतने जल्दी जल्दी वो काम कैसे हुए हैं, वो काम मैंने ही करवाई हैं, उसे पता है कि तुम मुझे पर विश्वास रखते हो, लेकिन हाँ, कभी कभी थोड़ा सा डगमगा जाते हो, जब तुम्हीं जे कहता है कि तुम्हारा साई क्या कर रहा है, तुम्हारे जंदगी में तो फिर भी कठनाईया है, क्या तुम उसे जे जवाब नहीं दे सकते कि कठनाईया है, लेकिन मुझे महसूस नहीं हो रहा, कि मैं कठन क्या तुम उसको जे जवाब नहीं दे सकते क्या तुम्हें विश्वास ही नहीं है कि तुम्हारा साइं ही जे सब कुछ कर रहा है अगर तुम्हारे जीवन में नकारातमक कुछ हो रहा है तो उस नकारातमक को छोड़कर सकारातमक की तरफ ध्यान दो फिर तुम्हें एहसास हो कि तुम्हारे साथ कितने सारे चमतकार भी हो रही है मेरे बच्चे मैं तुम्ही हमेशा कहता हूं कि मैं और मेरा आशिरवाद हमेशा तुम्हारे साथ है तुम्हें चिंता करने की कोई भी जिरूरत नहीं है तुझे मैं ऐसे ही नहीं कहता ऐसे ही नहीं कहता कि मैं तुम्हारे साथ हूँ मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ हमेशा तुम्हारे साथ था तुम्हारे साथ हूँ और हमेशा तुम्हारे साथ रहूँगा मैं तुम्हारा साई